रीवा कलेक्ट्रेट में पेशी करने आए दो पक्ष आपस में भिड़ गए वाद विवाद बढ़ता देख पुलिस को सुचना दी गई मौके पर पहुंच पुलिस ने स्थिती को संभाला और दोनों ही पक्षों को समझाईश देकर सिविल लाइन थाने भेज दिया पूरा मामला जमीनी विवाद से जुड़ा हुआ है दरसल कुछ साल पहले उमेश चंद्रसोनी द्वारा अम्हिया स्थित 3900 स्क्वायर फीट जमीन मुन्ना सिन से खरीदी थी जिसका बकायदा रजिश्ट्री भी हुई और उस जमीन पर पीडित ने दो मनजिला घर भी बनव लिया लेकिन जब तीसरे मनजिल का काम शुरू हुआ तो पूर्व जमीन मालिक मुन्ना सिन ने काम को रुकवा दिया तब पीडित द्वारा पूछने पर उन्होंने और रुपए की माम की जिस पीडित ने पैसे देने से मना कर दिया और पीडित ने कलेक्टर को शिकायत कर और मामला एडियेम नियाले में चलने लगा। आज दोनों हो पक्ष कलेक्टरेक पेशी करने पहुचे थे जहां आमने सामने आते हो दोनों के बीच बिवाद हो गया। दोनों ही पक्ष एक दूसरे पर धमकी देने वजान से मारने के आरोप लगा रही है। मौके पर पहुची पुलिस ने दोनों पक्षों को शान्त कर सिविल लाइन थाना भेजे दिया है जहां आगे के कार्यवाही पुलिस द्वारा को जा रही है। मेरे नाम उमेश चंद्र सोनी है। मैंने मुन्ना सिंग जी से महिया में 3925 जमीन खरी दी जो मेरे नाम मेरे भाईया के नाम मेरी पतने के नाम मेरी बाभी के नाम पर है। हम लोग ने मुन्ना सिंग जी को पूरा पैसा RTGS के माध्यम से दे दिया। रजिस्ट्री में ये बात का इसपस्ट उलेक है। कुछ भी लेना देना सेस नहीं है। रजिस्ट्री होने के बाद हमने अपना नामांतरन करवाया जो लगबग तीन महिने में हुआ। रजिस्ट्री होई थी जन्वारी में नामांतरन होने के उपरांथ हमने उसी जमीन में नगर निगम से अपना नक्सा पास कराने के उपरांथ हमने वह एक अपरेल से काम लगाया एक अपरेल 2023 से। और हमने अपना दो मंजिल मकान बना लिया, दो मंजिल मकान बनाने को पुरान, जब तीसरे मंजिल पर हम काम लगा है, तो मुन्ना सिंग जी एक दिन आये, और इट पत्थर मार के माई लेवरों को भगा दिये, गाली गलोज देने लगे, और अब सब्दों का प्रयोग किया, हम दस दिन बाद जब जा करके उन से मिले, कि ये गलत बात है, तो उन्होंने कहा कि अभी मेरा लड़का जेल में है, जब तक मेरे लड़के की जमानत नहीं हो जाएगी, तब तक मैं कुछ भी बात नहीं करूँगा, ऐसे तैसे करते करते, तीन महीने बीद गए, तीन महीने सो, आप हमारे सामने प्रस्तुत कीजिये, तो वह कहते हैं कि हमारा दो मुसलिम लोगों से ऐग्रिमेंट है, आपको जमीन देने के पहले, तो उस एग्रिमेंट के भियाब पर पैसा दीजिए यह पताएं कहां को है यह मुस्लिम से उन्होंने एक लाख रुपे का एग्रिमेंट की अधर के हमको एक लाखी जमीन देते ति यह सब गलत बात है हमें उसको कोई लिन देना नहीं है हमारा कहना चाहिए जमीन है पूरा प माननी मुन्ना सिंग जी को देना सेस नहीं है मैं पूरा पैमेंट दे चुका हूं को माननी अपर क्लेटर कहां हमारे बैनोई साहब की मीटिंग थी वह पेसी थी तो हम और आप बैनोई साहब हम लोग आएं तो एक हंसला सिंग जी है जो कि आपको एग्रिमेंट किये हुए अवास तक पैसा नहीं दिये और कहते हैं कि पैसा मांगनिया को गोली मार देंगे आज उन्होंने उल्टा ही केस अपर माननी अपर क्लेटर कहां लगाया था तो हम लोग आज पेसी में जब उपस्तित हुए तो वहां से वह सीधे पीछे वाले गेट से आएं तो सीधे हमको अब बोलें कि हम तुमको तो देख ले अब तुमको तो हम सीधे गोली मरूरा हो एक लड़का अभी हमारा गोली मारा है अब हमकर तुमकर तुम्हार बाली है अब कल मानी उस चन्याला की साहथ जमानत पुशक कर लड़का है तो वह वेपारी आदमी हूँ साब मैं बहुत मुन्ना सिंह कहा है बोला अभी उसके कम से कम तीन इसकार पर बाहर आदमी खड़े हुए हैं आप आप घुमा के कैमरा देखा लिए कम से कम यहां पर पजास आदमी है और जमीन हम ने हमारे जो भाई सहावें वो लिये थे और उनका पैसा ले के उन्होंने पैसा ना देने के यह सब उन्होंने एक जूटा मुकात्मा यहां पर लगा दिया कि उनका पैसा ना देना पड़े उनकी कोई जमीन थी रामयया में और उनको हमको भाई सहाब ने बोला कि वहां पैसीम चलना है मैं जाया तो वह हमको देखते हैं उनको जमीन में बिली साब अजो उनका पैसा पाईसा देने में पाईसा वानुमन में लिकार में हो फाला कि यसाब एसलिए और यह लगहलर दो साल पुराना मामना है अगर यह तो तीन जिन के अंदर यार नहीं हुए मेरे निश्चित मड़र होना है मामला जो यह चल रहा है इसी अपर क्रेक्टर सहाब के अहां और हम लोग पांच लोग आये थे घर से आज पेशी थी यहां है तो हमारे चाचा जी को जान से मारने की दे रहे हैं गोली मार दी जाएगी जबर जस्ती प्रशाशन रुशासन को बोल रहे हम कुछ नहीं मानते है कि रहा हम जब रजस्ती कप जले दें औरा दंटी जी के द्वार दंकी जा रही है हमारे चाचा जी को विभात कुछ नहीं है यहां केस चल रहा है निए यहांपर पेसिती आज यह आए हैं ध्वकी देल हैं यहां क्यारा कर नाम है पैसे का कुछ लेंदेन है उसके चककर में बोल रही है चाल रहा है वहा है नामनाा है